नेक्स्ट एक्सरसाइज आपकी है 4.2 Class 7th की, solve the following equations. Equations को सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पे दो स्टेप्स लगेंगे, अब वहाँ पे आपने एक स्टेप में किया था। Ten P plus ten is equal to hundred. तो सबसे पहला स्टेप आपका क्या था, जो कांस्टेंट है उसको ट्रांसपोज करना है राइट की तरफ। तो आप क्या लिखेंगे, ten P is equal to किसके इक्वल आएगा, ten P is equal to, equal to के बाद हंड्रेड है और इसको आपने आगे की ओर ट्रांसपोज करना है, तो ये प्लस टेन है तो क्या हो जाएगा, माइनस टेन। तो ten P is equal to hundred में से टेन को माइनस करेंगे कितना आएगा, नाइन्टी। फिर p is equal to, देखिए यहाँ पे टेन मल्टीप्लाई में है, p के मल्टीप्लाई में, तो आपने किस में लेना है, राइट हैंड साइड के डिवाइड में। तो यहाँ से ये ज़ीरो और ये ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा। सो p का जो वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा, नाइन। बिल्कुल सिंपल स्टेप्स को फॉलो करना है, आप इजीली इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका थ्री बाई फोर पी, ठीक है, three by four P is equal to six. तो देखिए कैसे करेंगे, सबसे पहले थ्री पी को ऐसे रखेंगे, फोर डिवाइड में है तो आगे जाके कहाँ जाएगा, मल्टीप्लाई में, ठीक। तो ये आ जाएगा three P is equal to, इसको सॉल्व करेंगे जैसे यहाँ पे माइनस किया था, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। अब जो कोफिशिएंट है वो थ्री है, वो मल्टीप्लाई में है, तो आप क्या करेंगे, p is equal to twenty four यहीं पे रहेगा, ये जो मल्टीप्लाई में है इसको कहाँ लेंगे, डिवाइड में। So p is equal to three कितने हज़ार, थ्री एट हज़ार, तो क्या होगा एट। बिल्कुल सिंपल, ठीक। सो नेक्स्ट आपका है डी पार्ट करते हैं, डी पार्ट में आते हैं minus P by three is equal to five. तो ये यहाँ पे ख्याल रखेंगे आप माइनस का। तो सबसे पहले यहाँ पे कांस्टेंट जो है वो, ये कोफिशिएंट जो है वो क्या है, थ्री, तो कांस्टेंट तो यहाँ पे है ही नहीं, तो उसको ट्रांसपोज हम ट्रांसपोज का स्टेप खत्म हो गया। आप क्या लिखेंगे, minus P is equal to, ये डिवाइड में है तो आगे जाके क्या आ जाएगा, आगे जाके जाएगा ये मल्टीप्लाई में। So minus P is equal to five three ज़ा फिफ्टीन, और p is equal to, आप ये जो नेगेटिव साइन है, माइनस का साइन है, ये आप इन वेरिएबल्स के साथ नहीं रखेंगे जब आप वैल्यू निकालोगे। तो ये माइनस का साइन कहाँ जाएगा, आगे, तो ये आएगा माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा। नेक्स्ट आपका है एक्सरसाइज 4.3। तो बाकी क्वेश्चंस इसमें जो हैं एक्सरसाइज 4.2 में वो आपको खुद करने हैं क्योंकि वो बहुत ईजी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। अब हम नए इक्वेशंस को सॉल्व करना सीखेंगे। यहाँ पे देखिए टू वाई, ये क्या है, कांस्टेंट वैल्यू, ये भी कांस्टेंट वैल्यू। तो सबसे पहले आपने इस कांस्टेंट वैल्यू को राइट हैंड साइड में लेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे, two y is equal to, ये जो फाइव बाई टू है इसको आपने राइट साइड में लेना है। तो आप कैसे लिखेंगे, थर्टी सेवन बाई टू पहले ही है, ये प्लस फाइव बाई टू है तो क्या आ जाएगा? माइनस फाइव बाई टू। अब जैसे ऊपर आपने सॉल्व किया था वैसे ही यहाँ पे करना है। Two y is equal to, देखिए नीचे डिनोमिनेटर सेम है तो आप एक लिखेंगे, ठीक है, ये आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। थर्टी सेवन माइनस ऊपर क्या है? थर्टी सेवन, फिर है माइनस फाइव न्यूमरेटर में, तो two y is equal to कितना आ जाएगा? थर्टी सेवन में आप फाइव निकालोगे, देखिए सेवन में से फाइव बाकी टू और थ्री बचेगा थर्टी टू अपान टू, ठीक है। सो क्या लिखेंगे? Two y is equal to, इसको उड़ा दो, टू सिक्सटीन ज़ार आएगा सिक्सटीन। अब आप इसको फिर से डिवाइड करोगे तो देखो ये मल्टीप्लाई में है, अब आप y is equal to sixteen by two, तो टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो जो आपका आंसर आएगा y का वैल्यू जो था वो कितना था? एट। नेक्स्ट पार्ट आपका है three L upon two is equal to two by three. देखिए सोल्यूशन में आप क्या करेंगे, सोल्यूशन में थ्री एल बाई टू है तो आप क्या लिखेंगे, देखिए थ्री एल ऐसे रखेंगे, टू बाई थ्री ऐसे ही है। अब ये टू जो डिवाइड में है ये जब आगे जाएगा, ये न्यू देखिए डिनोमिनेटर में है, जब आगे जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड में है तो आगे जाके मल्टीप्लाई में। तो आप क्या लिखेंगे, three L is equal to two two ज़ा कितना होता है, फोर बाई थ्री। लेकिन अब एल का वैल्यू आपको चाहिए तो ये कितना है, फोर बाई थ्री। अब ये थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में है, नहीं यहाँ पे जब राइट हैंड साइड में आप लोगे तो कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे। तो एल का जो वैल्यू आएगा वो आएगा four by nine. Three L पहले उतना ही रखेंगे, टू को आप आगे लेंगे, ये डिवाइड में है मल्टीप्लाई में जाएगा, तो टू टू ज़ा फोर अपान थ्री। फिर एल की वैल्यू आपको चाहिए तो थ्री एल है तो थ्री मल्टीप्लाई में है तो आगे जाके डिवाइड में जाएगा, फोर अपान थ्री थ्री ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है। तो ये फोर पॉइंट थ्री आपकी ख़त्म हो जाती है। Next exercise four point three, question number two, solve the following equations. आपने इसमें इक्वेशंस को सॉल्व करना है। तो देखिए सबसे पहले आपको ब्रैकेट को सॉल्व करना पड़ेगा, ये इसके मल्टीप्लाई में है, ठीक। तो टू को सबसे पहले आपने x के साथ देना है, तो क्या आ जाएगा, टू इंटू एक्स कितना हो गया, टू एक्स। फिर यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस, और टू को फिर किसके साथ देना है, फोर के साथ, तो टू फोर हज़ार कितना हो गया, एट इज इक्वल टू कितना है, ट्वेल्व। सबसे पहले आपने ये करना, बस अब आप जैसे इक्वेशन सॉल्व करते थे वैसे ही करना है। सबसे पहले टू को एक्स के साथ तो टू एक्स, फिर प्लस का साइन है तो प्लस, टू को फोर के साथ एट इक्वल टू ट्वेल्व। अब टू एक्स यहीं पे रहेगा, इज इक्वल टू आपने क्या करना है, एट को ट्रांसपोज करना है आगे, तो ट्वेल्व ये प्लस एट है तो आगे जाके minus eight. Two x is equal to twelve में से एट निकालोगे तो कितना आएगा, फोर। अब टू मल्टीप्लाई में है तो कहाँ जाएगा, डिवाइड में, So x is equal to two two ज़ा फोर। तो आपके पास जो वैल्यू होगा एक्स का वो कितना होगा? टू। स्टेप वाइज अगर आप चलेंगे तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। नेक्स्ट डी पार्ट है, ये थोड़े टिपिकल पार्ट्स थे इसलिए मैंने ये करवाए हैं, बाकी जो पार्ट्स है वो आपको खुद करने हैं। Three minus two into two minus y is equal to seven. यहाँ पे देखिए, यहाँ पहले ही थ्री माइनस टू आप लिखेंगे वन, बिल्कुल गलत हो जाएगा यहाँ पे। ये जो माइनस टू इंटू this है, पहले इसका मतलब है कि ये जो टू है, माइनस टू जो है ये इसके साथ है, आप इसमें से इसको माइनस नहीं कर सकती हो, ये ब्रैकेट के साथ है two into two minus y. तो सबसे पहले ये नंबर कौन सा है, कांस्टेंट, तो इसको आप ले लो राइट हैंड साइड में। तो आप क्या लिखेंगे, minus two into two minus y, ठीक है, minus two into two minus y, इसको आप बिल्कुल सेम रखेंगे, इसको कुछ नहीं करना है। ये जो कांस्टेंट है इसको आप क्या करेंगे, ट्रांसपोज करेंगे आगे। इसको जब ट्रांसपोज आगे करोगे तो ये क्या आ जाएगा, सेवन, ये प्लस थ्री है तो आगे माइनस थ्री, जिसके साथ कोई साइन नहीं वो पॉजिटिव। अब यहाँ पे माइनस, देखिए ये माइनस है तो माइनस को प्लस के साथ जब मल्टीप्लाई लगता है तो साइन क्या आता है, माइनस, ठीक। सो टू टू ज़ार फोर, तो माइनस फोर। अब यहाँ पे भी माइनस, यहाँ पे भी माइनस, अगर साइन सेम है मल्टीप्लाई में तो क्या हो जाते हैं, plus. So minus into minus plus, two को वाई के साथ तो क्या आएगा, two y is equal to, यहाँ पे करोगे सेवन माइनस थ्री आएगा फोर। अब यहाँ पे फिर से ये कांस्टेंट है तो आप क्या लिखेंगे, two y is equal to, ये वाला फोर यही है और इस माइनस फोर को आप आगे लेंगे तो जब आगे लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस फोर, तो two y is equal to eight. और यहाँ पे वाई टू जो है वो मल्टीप्लाई में है तो कहाँ जाएगा, डिवाइड में, एट बाई टू। तो जब आप उड़ाएंगे तो आंसर कितना आएगा, फोर, टू फोर ज़ा एट, ठीक, बिल्कुल सिंपल। यहाँ पे आप, यहाँ पे बहुत ख्याल रखेंगे, आप थ्री माइनस टू पहले अगर करिए तो बिल्कुल क्वेश्चन गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो कांस्टेंट का वैल्यू है वो है थ्री, ये जो माइनस टू है ये इसके साथ है, ये पूरा इसके साथ है। सबसे पहले आपने इसको सॉल्व करना है, तब जाके फिर आप इजीली आ सकते हो। और यहाँ पे एक और ख्याल रखना है कि माइनस को प्लस के साथ मल्टीप्लाई हो रहा था तो माइनस आएगा, फिर टू टू ज़ार फोर आप करेंगे, पहले इस दो को, फिर इसको और इसको, तो यहाँ पे माइनस इंटू माइनस प्लस, फिर टू वाई, टू को वाई के साथ टू वाई, ठीक। नेक्स्ट जी पार्ट पे आते हैं। जी पार्ट में आपको क्या करना है, देखिए जी पार्ट में फोर प्लस फाइव, अब यहाँ पे फोर प्लस फाइव अगर आपने नाइन लिखा तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये फाइव जो है, ये प्लस फाइव जो है ये इस वाले वैल्यू के साथ है, ब्रैकेट के साथ। तो फोर को सबसे पहले आप आगे लेंगे, मैं यहाँ पे five into p minus one को एज it is आप लिखेंगे, is equal to ये है थर्टी फोर, और इस फोर को आप क्या कर रहे हो, इस फोर को ले रहे हो आप आगे, तो इसका साइन प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस। तो यहाँ पे फिर से सॉल्व करेंगे फाइव को इसके साथ, so five p are five p, और फिर माइनस है, देखिए ये प्लस है ये माइनस है तो माइनस फाइव को वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, फाइव वन सा फाइव is equal, देखिए फाइव को इसके साथ भी करना है, थर्टी फोर में से फोर निकालोगे तो थर्टी, और five P is equal to, यहाँ पे कांस्टेंट कौन सा है, ये वाला आगे ले लो, आ जाएगा कितना, थर्टी प्लस फाइव आ रहा है, ठीक है, ये माइनस फाइव था, आगे जाके प्लस फाइव आएगा। फिर P is equal to thirty five, sorry five इसके साथ है, five P is equal to thirty five. अब फाइव फिर से मल्टीप्लाई में तो कहाँ जाएगा, डिवाइड में, so P is equal to thirty five upon five, so वो कितना आएगा, फाइव सेवन ज़ा, तो पी का वैल्यू जो है वो सेवन होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। यहाँ पे इक्वेशंस कुछ अलग से दिया हुआ है, माइनस सिक्सटीन फिर minus five into two minus P. देखिए आपको निकालना क्या है, आपने वेरिएबल निकालना है, तो वेरिएबल आपके पास क्या है, पी। तो जो चीज़ आपको निकालनी है उसको आप लेफ्ट हैंड साइड में लेंगे, इसका मतलब पूरी राइट हैंड साइड को आप लेफ्ट में लेंगे। तो सोल्यूशन में कैसे लिखोगे आप, minus five into two minus P is equal to minus sixteen. Simple है, राइट हैंड साइड को आपको पूरा लेफ्ट में लेना है और लेफ्ट को पूरा राइट में, उस टाइम साइन चेंज नहीं होंगी, ठीक। हाँ, अगर आप यहाँ से किसी एक को लेते हो फिर साइन चेंज हो जाएंगे। ये पूरा आपने इस साइड लिया और ये पूरा आपने इस साइड लिया है, ठीक। So minus five into two minus P, याद रखना जब भी आपको किसी वेरिएबल का वैल्यू निकालना है, अगर वो राइट हैंड में दिया है आपको पूरा वैल्यू लेफ्ट में लेना है और लेफ्ट वाला राइट में। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, सॉल्व करना पड़ेगा। ये चूंकि ये माइनस फाइव इसके साथ है तो देखिए माइनस इंटू प्लस कितना हो गया, माइनस फाइव टू ज़ार टेन, फिर ये भी माइनस ये भी माइनस, तो minus into minus plus, five को पी के साथ करोगे तो कितना आएगा, फाइव पी, पहले फाइव को टू के साथ तो टेन, फिर फाइव को पी के साथ तो five P is equal to कितना है, माइनस सिक्सटीन। अब आपका जो स्टेप है वो क्या है, आपने कांस्टेंट को ट्रांसपोज करना है, तो यहाँ पे माइनस सिक्सटीन है, ये माइनस टेन है, तो आगे जाके क्या बनेगा, प्लस टेन। तो ये five P is equal to, देखिए माइनस सिक्सटीन प्लस टेन, एक माइनस है और एक प्लस है, तो हमेशा क्या होगा, माइनस। तो क्या आ जाएगा, देखिए सिक्सटीन में से टेन निकालोगे तो कितना आएगा, सिक्स, लेकिन साइन किसका रहेगा, बढ़ेगा, ठीक। So P is equal to minus six, ये मल्टीप्लाई में है तो कहाँ जाएगा, डिवाइड में, तो ये जो है आपका वैल्यू आएगा, ठीक। देखिए यहाँ पे आप ख्याल रखेंगे माइनस सिक्सटीन प्लस टेन, एक प्लस है और दूसरी टर्म माइनस है, तो आपने सीधा माइनस करना होता है और जो बड़े का साइन होगा वो आपको लेना है। नेक्स्ट एफ पार्ट में देखिए सोल्यूशन करते हैं हम इसका।
यहाँ पे ज़ीरो दिया गया है, sixteen plus four m minus six. तो आप क्या करेंगे, देखिए एम राइट हैंड साइड में, तो इस पूरे को आपको लेफ्ट में लाना पड़ेगा, इस पूरे को ख्याल रखिए, इस पूरी राइट को लेफ्ट में और लेफ्ट को राइट में। तो आप क्या लिखेंगे, sixteen plus four into m minus six is equal to zero. ये आपका इक्वेशन बना। अब देखिए यहाँ पे ये क्या है, कांस्टेंट, इस फोर को आप इससे ऐड नहीं कर सकते, ये इसके साथ है। तो आप लिखेंगे four into m minus six is equal to, ये प्लस सिक्सटीन है, आगे जाके माइनस सिक्सटीन, फोर को एम के साथ तो फोर एम, फिर माइनस है तो एक plus minus minus, four six ज़ा twenty four is equal to minus sixteen. Four m यहीं पे रहेगा, इस कांस्टेंट को आप आगे ले जाएंगे तो ये आएगा माइनस सिक्सटीन, ये माइनस ट्वेंटी फोर था तो प्लस ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक। तो four m is equal to किसके इक्वल आएगा, four m is equal to minus sixteen plus twenty four, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर बड़ा है और माइनस सिक्सटीन छोटा है तो साइन पॉजिटिव आएगा। ट्वेंटी फोर माइनस सिक्सटीन आप करोगे तो कितना आएगा, एट, ठीक। अब यहाँ पे आप क्या करोगे, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे four m is equal to eight है, तो आप क्या लिखेंगे, एम इज इक्वल टू, ये मल्टीप्लाई में है तो कहाँ जाएगा, एट के डिवाइड में, राइट हैंड साइड के डिवाइड में, तो कितना आ जाएगा, फोर टू ज़ार एट, तो एम का जो वैल्यू होगा वो टू होगा, ठीक। तो एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर करते हैं। ठीक है, यहाँ पे बोला गया सेटअप द इक्वेशन, आपको सबसे पहले इक्वेशन को सेटअप करना है एंड सॉल्व देम, फिर सॉल्व करना है। पहले इक्वेशन सेटअप करेंगे आप, उसके बाद सॉल्व करेंगे, उसके बाद find the unknown number in the following और आपको अननोन नंबर भी ढूंढना है। सबसे पहले स्टेटमेंट को आपने इक्वेशन बनाना है, add four to eight times a number. तो नंबर हमें पता है क्या, बिल्कुल भी नहीं, तो हम क्या लिखेंगे, let the number be x. हमने वो नंबर क्या लिया, एक्स। आपको क्या बोला गया, eight times a number, add four, add four, आपको फोर ऐड करना है किसमें, eight times a number. Eight times का मतलब एट टाइम्स मैंने पहले ही बोला था, टाइम्स का मतलब मल्टीप्लाई, तो एट एक्स, ऐड का मतलब प्लस, कितना करना है, four, is equal to you get का मतलब आपको मिलेगा that is equal to sixty, ठीक। अब इसको सॉल्व करेंगे, आपने क्या अननोन नंबर भी निकालना है, that means you have to find the value of x here. So आप क्या करेंगे, eight x is equal to ये आएगा सिक्सटी, इसको ट्रांसपोज करोगे प्लस फोर है तो माइनस फोर बन जाएगा। Eight x is equal to sixty में से आप फोर निकालेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टी सिक्स। तो x is equal to fifty six by eight, क्यों मल्टीप्लाई में डिवाइड में लिया, एट वन ज़ा एट, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स। तो आपके पास एक्स का जो वैल्यू था वो कितना था, सेवन, ठीक है। देखिए एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, एक्स का वैल्यू सेवन है, अगर आप पुट करेंगे इसमें एट सेवन ज़ा fifty six plus four, sixty यहाँ पे, सिक्सटी यहाँ पे, इक्वल वैल्यूज, ठीक।
नेक्स्ट पार्ट है आपका, देखिए Fatima thinks of a number. Fatima कोई नंबर सोचती है, क्या सोचती है ये हमें पता ही नहीं है। हम लिखेंगे let the number be X. Suppose करो उसने जो नंबर, अ, थिंक किया है, मतलब जो सोचा है नंबर वो एक्स है। If she adds 19 to it, वो क्या करती है, एक्स में 19 को ऐड करती है and divides the sum by 5। Divides the sum, sum का मतलब ये जो सम आया है इसको क्या कर रही है, डिवाइड कर रही है किसके साथ, 5 के साथ। देखिए क्वेश्चन समझना ज़रूरी है। फातिमा ने कोई नंबर सोचा तो हमने पता नहीं है कौन सा सोचा, तो let the number be X, हमने सपोज किया कि वो एक्स है। If she add 19 to it, वो इसी नंबर में, इस एक्स में ऐड करती है 19 को, ठीक, एंड डिवाइड्स the sum, और जो सम आया मतलब सम करके प्लस करके जो आया है उसको डिवाइड कर रही है 5 के साथ। She will get 8, she will get का मतलब है कि किस, किसके इक्वल आया, 8 के इक्वल। तो आप देखिए कैसे लिखेंगे, x plus 19 is equal to 8, ये नीचे डिवाइड में है तो आगे जाके मल्टीप्लाई में इंटू 5। तो यहाँ पे आएगा x plus 19 is equal to 8 into 5 कितना होता है, 40, ठीक। अब x is equal to 40 minus 19, चूँकि ये 19 जो है आपका कांस्टेंट है, राइट हैंड साइड में लेंगे, तो x is equal to x का जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, देखिए 10 में से 9 आप निकालेंगे तो 1, यहाँ पे कितना बचा 3, 3 में से 1 निकालेंगे तो कितना आएगा 21। तो x का जो वैल्यू है वो 21 है। अब है question number 4, solve the following riddle. आपने रिडल को सॉल्व करना है। I am a number, बोल रहा है कि मैं एक नंबर हूँ, टेल my identity, मेरी आइडेंटिटी बोलो कि मैं कौन हूँ। I am a number, हमें पता है क्या क्या है, नहीं पता है तो हम क्या लिखेंगे, let the number be X. Number क्या है, X. Take me 7 times over, तो देखिए take me 7 times over का मतलब है सेवन एक्स, ठीक, एंड ऐड अ 50, और ऐड हमने कितना किया 50, बिल्कुल स्टेप वाइज चलना। I am a number, कौन सा नंबर पता नहीं है, तो X, a tell my identity, take me 7 times over, मुझे 7 टाइम्स ले लो, तो 7 टाइम्स एक्स हमने ले लिया, एंड ऐड अ 50, और मुझमें 50 ऐड करो, कर दिया। To reach a triple century, अगर आपको ट्रिपल सेंचुरी के पे पहुंचना है, ट्रिपल सेंचुरी, ठीक है, 300 तक पहुंचना है, you still need 40, मतलब आपको 40 और चाहिए, ठीक। तो देखिए यहाँ पे आप करेंगे तो ये कितना आएगा, सेवन एक्स प्लस, इनको ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा 50 और 40 कितना 90 is equal to थ्री हंड्रेड, ठीक। तो यहाँ पे seven x is equal to three hundred में से नाइन्टी को निकालना पड़ेगा, क्योंकि इसको हमने राइट हैंड साइड में लेना है तो साइन चेंज हो जाएगा। तो seven x is equal to, देखिए थ्री हंड्रेड में से नाइन्टी को निकालोगे तो कितना आ जाएगा, टू हंड्रेड टेन। अब एक्स के साथ सेवन है मल्टीप्लाई में, इसको कहाँ लेंगे, डिवाइड में, तो आपको जो वो नंबर था वो मिल जाएगा, ठीक। So x is equal to seven कितने ज़ार, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन और सेवन ज़ीरो ज़ार ज़ीरो। तो वो जो नंबर था वो कितना था, थर्टी। देखिए अगर आपने वेरीफाई करना है तो कैसे वेरीफाई करोगे कि दोनों लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल आना चाहिए। देखिए मैं आपको सिखा देता हूँ वैसे थोड़ा सा, हालांकि आपको चेक नहीं करना है लेकिन फिर भी देखो, अगर मैं इसमें वैल्यू को पुट करता हूँ, इस वाले में एक्स का वैल्यू, तो आपके पास थ्री हंड्रेड आना चाहिए, या इस वाले में डाल दो, कोई इशू नहीं है। इस वाले में अगर आप डालते हैं आपके पास कितना है, ये चेक करने के लिए है, लेकिन आपको ये नहीं करना है, लेकिन आना चाहिए आपको। देखिए कितना है, सेवन इंटू एक्स की वैल्यू मैं डाल रहा हूँ, एक्स की वैल्यू कितनी है, थर्टी, तो सेवन इंटू थर्टी प्लस कितना है, नाइन्टी, यहाँ पे इज इक्वल टू कितना है, थ्री हंड्रेड। मतलब दोनों लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड इक्वल आना चाहिए। देखिए सेवन इंटू थर्टी कितना हो गया, two hundred ten plus ninety is equal to three hundred. तो टू टेन प्लस नाइन्टी करोगे तो ये आएगा three hundred is equal to three hundred. देखिए L H S is equal to R H S, hence verified, ठीक है।